17 अप्रैल बुधवार, शिक्षा विभाग के महत्वपूर्ण समाचार। नमस्कार दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। पूर्व सैनिकों को माना जाएगा बीएड के समकक्ष दिलावर। राजस्थान में पूर्व सैनिकों को बीएड के समकक्ष माना जाएगा। शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी प्रारंभ कर दी है। इससे पूर्व सैनिकों का सरकारी स्कूलों में शिक्षक बनने का रास्ता साफ हो सकेगा। साथ ही शहीदों की वीरांगनाओं या आश्रितों को अनुकंपा नियुक्ति की जाएगी। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने इसकी घोषणा की है। आरटी अब उनतीस तक होंगे प्रवेश, एक मई को निकलेगी लॉटरी। आरटी के तहत जो एडमिशन हो रहे थे सत्र 2024-25 के लिए, इसकी तारीख पहले 21 अप्रैल निर्धारित की गई थी, लेकिन इसको बढ़ा करके अब उनतीस अप्रैल कर दिया गया है। ओपीजीएस यूनिवर्सिटी में खुलासा, 9 साल में 26 करोड़ रुपए में बांटी 1300 फर्जी डिग्री। दलालों को प्रति डिग्री पचास हजार रुपए तक की कमीशन दिया गया। जयपुर। बिना मान्यता तीन साल डिप्लोमा कोर्स चलाया, 203 छात्रों से 2 करोड़ फीस ली, मार्कशीट काम नहीं आई। मेवाड़ यूनिवर्सिटी ने वर्ष 2017 से 2020 तक पशु चिकित्सा डिप्लोमा कोर्स चलाया। पशुपालन विभाग ने एनओसी का आवेदन बाद में किया, आज तक मंजूरी नहीं मिली। प्रैक्टिस टेस्ट से पेपर के कलर कोडिंग व नेविगेशन पैटर्न को समझें। प्रवेश परीक्षा 26 मई को दो शिफ्ट में होगी। जेईई एडवांस आईआईटी मद्रास ने जारी किए प्रैक्टिस टेस्ट, विद्यार्थियों को राहत। उच्च शिक्षण संस्थानों में शैक्षणिक कैलेंडर तैयार करने के निर्देश, सभी कोर्स के परिणाम जून के अंतिम सप्ताह तक। कोटा आरएस कॉपी देखने के लिए आवेदन 30 तक। प्री डीएलएड यानी bstc 6 लाख विद्यार्थियों को आवेदन शुरू होने का इंतजार, निदेशालय ने मीटिंग कर दी स्थगित। प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने 16 मार्च को परीक्षा के दिए थे निर्देश। 30 अप्रैल से 4 मई तक होगी परीक्षाएं, एक भी दिन का नहीं है अंतराल। कक्षा पांचवीं बोर्ड के एडमिट कार्ड जारी, कोटा में तीस हजार से अधिक विद्यार्थी परीक्षा के लिए नामांकित। पांचवीं बोर्ड की परीक्षाएं 30 अप्रैल से 4 मई तक चलेगी। बीबीए व बीसीए की एआईसीटीई से मान्यता लेने में कई कॉलेज चुके, कोर्स पर लटकेगी तलवार। यूपीएससी अब अभ्यर्थियों का एक बार ही होगा रजिस्ट्रेशन। सीयूईटी यूजी 13 विषयों में ऑफलाइन होगी परीक्षाएं।
नीट पीजी आवेदन शुरू, फॉर्म फिलिंग 6 मई तक। वेटरनरी विश्वविद्यालय तीनों संगठक कॉलेजों में पीएचडी आवेदन 16 मई से Jodhpur. UPSC CSC result top 10 में शामिल हुई चार फीमेल कैंडिडेट्स। तीन साल में सामान्य वर्ग में 960 अंकों से अधिक नहीं रही सीएससी की कट ऑफ, इस साल भी कम रहने की संभावना। आरटी प्रवेश की तारीख उनतीस तक कर दी गई है। पीटीटी के ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरी, 9 जून को होगी परीक्षा। पांचवीं बोर्ड 14 लाख अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र हुए जारी। शिक्षा में बढ़ते कदम, तीसरे चरण की परीक्षा उनतीस और तीस अप्रैल को। ग्यारह सौ तेरह पदों पर हुई भर्ती, चयन एक सौ एक हजार सोलह का ही एक सौ अस्सी पद भारतीय प्रशासनिक सेवा में प्रशासनिक सेवा के। सिविल सेवा परीक्षा 2023 आरक्षित सूची में शामिल 240 को ही मिल सकेगा मौका। प्रतिभा खोज परीक्षा 12 मई को सभी जिलों में कराने की तैयारी। जल्द जारी होंगे इंटर व फाइनल के एडमिट कार्ड। तीन साल में सामान्य वर्ग 960 अंकों से अधिक नहीं रही सीएससी की कट ऑफ। यूपीएससी टॉप 20 में 13 बीटेक, टॉप 5 में तीन पहले से ही आईपीएस, तीन सौ बावन लड़कियां सेलेक्ट, पिछली बार से 32 ज़्यादा। लखनऊ के आदित्य श्रीवास्तव टॉपर, कुल 1016 अभ्यर्थी सफल, डीयू का दबदबा। अब पूर्व सैनिक बनेंगे सरकारी अध्यापक मदन दिलावर। जेट 2024 के ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाने की अधिसूचना जारी, 30 तारीख तक इसके आवेदन की तिथि बढ़ाई गई है। स्कूल सिलेबस में स्थानीय भाषा को जोड़ा जाएगा, शिक्षा मंत्री। कोआ को कागला पढ़ेंगे छात्र, 30 भाषाओं पर चल रहा सर्वे। कोटा। पद रिक्त होने पर भी न तीन सत्र से हो रही पदोन्नति, न हुई स्टाफिंग पैटर्न की समीक्षा। शिक्षा विभाग में प्राचार्य, उप प्राचार्य, व्याख्याता सहित वरिष्ठ अध्यापक के चौंसठ हजार आठ सौ अड़सठ पद रिक्त। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड छियालीस सौ साठ पदों पर होगी भर्ती। मई से फिर शुरू होगी आरपीएससी की भर्ती परीक्षाएं।
जून में ये परीक्षाएं होंगी आरपीएससी द्वारा, जुलाई में परीक्षाएं, फिर अगस्त में। एग्जाम गाइड के महत्वपूर्ण प्रश्न आप देख रहे हैं। शेखावाटी यूनिवर्सिटी शोध पात्रता परीक्षा का परिणाम घोषित, सीकर। आज का इतिहास, 17 अप्रैल की महत्वपूर्ण घटनाएं, 17 अप्रैल को जन्मे व्यक्ति, 17 अप्रैल को हुए निधन। 25 को जारी होगी AIRM final result, advance परीक्षा के आवेदन अब 27 अप्रैल तक। लखनऊ के Aditya topper, UPSC topper list में छाए इंजीनियर। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण समाचार। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।